बार आपको बता दूं Aghosh Saghosh रिवीजन करा दूं, एक बार आपका Aghosh Saghosh अल्पप्राण महाप्राण रिवीजन करा दूं। चलिए एक बार रिवीजन करा देता हूं। देखो कंपन के आधार पर होता है अघोष और सघोष, याद करा देता हूं आपको। कंपन के आधार पर बच्चा होता है अघोष और सघोष, अघोष और सघोष, है ना। और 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 उसके आधार पर, प्रयत्न के आधार पर, प्रयत्न मतलब प्रयत्न लगने पर अल्प प्राण महाप्राण, प्रयत्न के आधार पर क्या होता है, अल्प प्राण होता है, महाप्राण, अल्प प्राण और महाप्राण, ये चार होते हैं, अल्प प्राण महाप्राण। आपको याद करा देता हूं जिनको कंफ्यूजन हुआ है, दोबारा नहीं होना चाहिए। देखो हमको बंटवारा जो करना होता है ना, वो 25 से करना होता है, 25 33 से करना होता है, का से लेकर माँ तक। तो हम आ, आ पहले पढ़ता है तो यानी प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा इसे दे देंगे, और सब बाद में पढ़ता है तो बचा हुआ प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा इसको दे देंगे, है ना। उसके बाद ये तो का से म तक हो गया, जैसे का खा हो गया, दूसरे में क्या हो जाएगा, ये होता ना वर्ग होता है ना, कचट तप, कचट तप वर्ग होता है। तो आप देखोगे पहला दूसरा का चा हो गया, उसके बाद देखोगे ना का खा हो गया, चा वाले में हो गया कचट तप, कचट तप तो यही ना, चा छा टा ठा ता था पाफा, और ये तीसरा चौथा पांचवा। अब बचता क्या है, या रा ला वा शाखा शाहा। तो अघोष में आपने तीनों दे देना है शा, तीनों शा इसमें दे देना है, ये वाला शा, तालव्य वाला, मूर्धन्य वाला, दंत्य वाला, और इसको पांच दे देना है क्योंकि यहाँ लास्ट में पांच है, तो इसको या दे दोगे, रा दे दोगे, ला या रा ला वा और हा दे दोगे, ये आपका हो गया आंसर। अब देखो अल्प प्राण का मतलब होता है जब प्रयत्न करते हो ना, कोई कैमरा हिला रहा है, बीच बीच में एक आध बार हो जाता होगा, एक आध बार हो जाता होगा। अब देखो जैसे ये है ना अल्प प्राण, तो अल्प प्राण का मतलब उच्चारण में लगे प्रयत्न के आधार पर। जैसे आप प्रयत्न करते हो ना, जैसे आप प्रयत्न करते हो, हेलो नहीं सुनाई पड़ा, हेलो हेलो, मतलब एक एक स्पीड बढ़ाते हो, तो ये हो जाएगा एक। अगर नहीं सुनाई पड़ा आपको तो क्या बोलोगे, एक एक तीन पांच। जैसे कोई बोला हेलो, नहीं सुनाई पड़ा, हेलो, और नहीं सुनाई पड़ा, हेलो, यानी धीरे धीरे स्पीड बढ़ाना है, धीरे धीरे प्यार बढ़ाना है, फिर हद से गुजर जाना है, यहां तक पहुंच जाना है। अब महाप्राण में एक ही बार बोलते हो, जैसे मम्मी बुलाई, जैसे मम्मी बुलाई रिचा, रिचा नहीं सुनी मोबाइल, रिचुआ, मतलब तुरंत आपको डबल हो जाना है। तो महाप्राण में प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा, और बंटवारा यार अलावा आप पहले पढ़ता है तो शुरुआत की चार इसे दे दो, यानी या रा ला वा इसे दे दोगे, और बाद का सा उसे दे दो तीन चारों, यानी शा सा सा और ह। हो गया कि नहीं हो गया? हो गया ना। अरे आंखें बंद करके बता दो सर, पहला दूसरा अघोष, तीसरा चौथा पांचवा सघोष। सर तीनों सा अघोष में और सघोष में होगा या रा लावा हा होगा। सर स्वर नहीं बताए आप, तो इसी सघोष में आपका स्वर भी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? स्वर भी आ जाएगा बच्चा। चलिए बताइए।